Hello friends, last time मैंने एक वीडियो दिया था Zebronics H sixty one M two motherboard के बारे में, जो M dot two S S D support करता है। उस वीडियो को देखने के बाद मेरे व्यूअर्स के मन में काफ़ी सारे सवाल है, क्या यह सिर्फ एम डॉट टू सपोर्ट करता है या फिर N V M E M dot two S S D support करता है, या फिर ये टू फिफ्टी सिक्स सपोर्ट करेगा कि नहीं, या फिर one twenty eight G B support करेगा कि नहीं। तो दोस्तों इसीलिए ये आपके इतने सारे सवालों के जवाब के लिए मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें मैं आपको डेमो दिखाऊंगा कि ये स्कूडा का ये एस एस डी है मेरे पास to fifty six G B और वो एन वी एम ई है। आप देख लीजिए, ये आपको दिख रहा होगा, ये N V M E S S D ही है। तो ये मैं इस बोर्ड में इंस्टॉल करके फिर विंडो इंस्टॉल करके आपको दिखाऊंगा। मेरे पास स्कूडा का N V M E M dot two S S D है, इसका फीचर्स आपको दिख रहा है और यहाँ क्लियरली लिखा है ये M dot two N V M E S S D है। इसी एस एस डी को हम बोर्ड में लगा के विंडो इंस्टॉल करेंगे। यहाँ देखिए बोर्ड मैंने बाहर निकाल लिया है पैकेट से और एम डॉट टू स्लॉट यही है। और ये मेरे पास Scuda two fifty six G B N V M E S S D है, जो आपको दिख रहा है clearly N V M E लिखा है। और सिर्फ टेस्टिंग के लिए फ्रेंड्स मैं यहाँ आई फाइव थर्ड जनरेशन ले रहा हूँ और स्टारलाइट का ही रैम है डी डी आर थ्री तेरह सौ तैंतीस वाला। तो चलिए अब फटाफट प्रोसेसर लगा लेते हैं, थोड़ा सा पेस्ट भी लगा लेते हैं और उसके बाद फ़ैन भी लगा लेंगे। तो यहाँ मैंने रैम भी लगा लिया और अब बारी है N V M E M dot two S S D लगाने की। अब मैंने इसे पहले काट लेते हैं, उसके बाद एस एस डी को लगाते हैं। देखिए ये यहाँ पर भी लिखा है Scuda two fifty six G B M dot two P C I. और चलिए अब इसको लगाते हैं। यहाँ स्क्रू को पहले खोल लेते हैं, स्क्रू मदरबोर्ड में दिया रहता है, अब लगाते हैं और उसी स्क्रू से इसको टाइट भी कर देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ आप देख रहे हो मैंने एस एम पी एस भी लगा लिया और कीबोर्ड माउस भी रखा है और एक मॉनिटर भी लगाया और विंडो इंस्टॉल करके भी आपको दिखाना है। तो ये देखिए ये सब लग गया है, जितने सारे कंपोनेंट है। सो फ्रेंड्स अभी बोर्ड को ऑन करते हैं। तो बोर्ड ऑन भी हो चुका है और ये बायोस भी ओपन हो गया है। अब हम लोग जो एस एस डी लगा है उसमें देखते हैं सपोर्ट किया है कि नहीं। चलिए यहाँ है देखिए नीचे N V M E configuration, enter करते हैं। अब देखिए यहाँ क्लियरली लिखा है Scuda M dot two P C I two fifty six G B N V M E controller and drive information के अंदर। और देखिए यहाँ भी लिखा है स्कूडा।
ये बोर्ड NVMe support करता है, आप देख पा रहे हो, और इसमें O S है, बूटेबल किया हुआ पेन ड्राइव है। हम इससे O S देंगे। चलिए मैंने लगा लिया, अब इसे रीस्टार्ट कर देते हैं। आ गया लोगो ज़ेब्रॉनिक्स का। ये पेन ड्राइव से बूट भी होने लगा है। और हाँ, ये विंडोज़ का स्क्रीन भी आ गया है। और सब नेक्स्ट करते हैं, फिर इंस्टॉल now करते हैं। सिंपल सा इंस्टॉलेशन है, जैसे आप इंस्टॉल करते हो उसी तरह इंस्टॉलेशन होगा इसका। सेटअप स्टार्टिंग भी आ गया है। हाँ, अब I don't have a product ही कर देते हैं और मैं Windows ten professional sixty four bit install कर रहा हूँ। नेक्स्ट करते हैं, फिर I accept तो करना ही है, ये आपको ही पता है। और फिर कस्टम पे इंस्टॉल करते हैं। चलिए अनएलोकेटेड है, इसमें एक ही ड्राइव बना देते हैं, फिर अप्लाई कर देते हैं और ओके। देखिए ये ड्राइव भी बन गया है, ठीक है। हंड्रेड एम बी और सिक्सटीन एम बी का एक ड्राइव बना है और नीचे ड्राइव है उसमें करते हैं। देखिए ये इंस्टॉल होने लगा है और और एस एस डी रिप्लाई भी कर रहा है। ये देखिए लाइट भी ब्लिंक हो रहा है और इंस्टॉल हो रहा है। फ्रेंड्स इसको इंस्टॉल होने देते हैं, कंप्लीट होने के बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए आ गया है अभी रीजन, हम इसे इंडिया सेलेक्ट कर देते हैं। किधर गया, इंडिया, यस। और कीबोर्ड लेआउट इंग्लिश इंडिया करते हैं, स्किप कर देते हैं। फिर I don't have internet कर देते हैं। चलिए कंटिन्यू विद लिमिटेड सेटअप। अब एक नाम दे देते हैं, यूज़र ही कर देते हैं। फिर करने के बाद नेक्स्ट, पासवर्ड नहीं देते हैं। अब ये सब जो भी है एक्सेप्ट कर देते हैं, accept. Window installation almost complete हो गया है और मैं आपको डेस्कटॉप भी दिखाता हूँ उसका, थोड़ा सा वेट कीजिए। अभी आप देख पा रहे हैं यहाँ डेस्कटॉप आ चुका है और देखिए ये NVMe जो एस एस डी है वो भी रिप्लाई कर रहा है, आपको वो लाइट दिख रहा होगा। और ये विंडोज़ टेन इंस्टॉल हो चुका है।
शट डाउन करके फिर आपको एक बार ऑन करके दिखाते हैं। देखिए फ़ैन भी मूव होना बंद हो गया, बोर्ड मेरा शट डाउन हो गया है। अब फिर से मैं इसे ऑन करता हूँ। देखिए ऑन हो गया और ये ज़ेब्रॉनिक्स का लोगो भी आ गया है और ये विंडो रन हो गया है। और देखिए ये तुरंत ही ऑन हो गया और काफ़ी अच्छा खासा स्पीड भी है इसका, वो आपको दिख ही रहा होगा। एक और बात दोस्तों मैं आपके साथ यहाँ शेयर करना चाहता हूँ, ये जो रैम आप देख रहे हो ये फोर जी बी रैम है। पहले मैंने आपको टू जी बी दिखाया था, लेकिन मेरे पास ये चार जी बी था, वो बाद में पता चला मुझे, इसीलिए विंडो फटाफट ऑन इंस्टॉल हो जाए, टाइम कम लगे, इसलिए मैंने फोर जी बी लगाया। और ये friends i five third generation two fifty six CUDA और ज़ेब्रॉनिक्स के बोर्ड के साथ, और ये स्टारलाइट का चार जी बी रैम का कॉम्बिनेशन है। आप देख ही पा रहे हो कितने फटाफट ये ऑन हो रहा है और कितने जल्दी ये शटडाउन भी हो रहा है। और मैं आपको कह सकता हूँ गारंटी के साथ ये काफ़ी अच्छा खासा स्पीड है, वो आपको समझ में भी आ रहा है। यहाँ फ्रेंड्स एक चीज़ मैं और आपको बता देता हूँ, ये बोर्ड एम डॉट टू भी नॉर्मल वाला सपोर्ट करेगा और N V M E M dot two भी सपोर्ट करेगा। ये ये जो आपको दिख रहा है चारों जंपर, ये जंपर का ही खेल है। यहाँ पूरा क्लियरली लिखा है, देखिए एक दो तीन चार, ठीक है। अब ये एक और दो पे लगा रहेगा चारों जंपर का ही, तो ये N V M E M dot two support करेगा। और इसी जंपर को खोल के अगर आप दो और तीन में लगाओगे, मतलब ये देखिए अच्छे से देखिए, ये एक दो और ये तीन नंबर पिन, ठीक है, और सबका ही सेम है। एक और दो पे लगा रहेगा, सब चारों का ही एक और दो पे लगा रहेगा, तो वो N V M E M dot two support करेगा। और अगर आप दो और तीन पे लगाओगे, सबको लगाना होगा चारों को ही, दो और तीन नंबर पिन पे हटा के एक और दो से, तो ये एम डॉट टू सपोर्ट करेगा नॉर्मल वाला। सो फ्रेंड्स मैं यहाँ उम्मीद कर सकता हूँ कि आपके मन में जितने सारे डाउट्स थे वो सब क्लियर हो गया होगा। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो या फिर आप यूट्यूब पे ही कमेंट कर सकते हो, मैं उसका जवाब देने की ज़रूर कोशिश करूँगा। एक और बात फ्रेंड्स, अगर आपको परचेज भी करना है या फिर कोई भी इंक्वायरी हो तो आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हो। एक और रिक्वेस्ट है, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिए। अगर ये वीडियो लगता है कि शेयरेबल है, आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना चाहिए तो ज़रूर शेयर कीजिए। पहली बार इस चैनल पे आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। Thank you for watching this video, thank you so much.